नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish zara hatke देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ आपका ASTROFRIEND santosh santoshi. बात कर रहे हैं, चर्चा चल रही है राहु के राशि परिवर्तन की। बहुत सारे लोग इधर उधर के चैनलों को देख करके और जबरदस्ती बड़े प्रसन्नता के मोड में आ रहे हैं, जबकि मैं आपको बताऊं, राहु किसी के लिए कभी दो तीन खास लोगों को छोड़ करके हमने बताया भी है, बहुत पॉजिटिव नहीं रहेगा। सिवाय उन लोगों के जिनकी कुंडली में तृतीय, छठे अथवा आठवें में राहु आया है, वो हम कार्यक्रम के दौरान बताते जा रहे हैं। चर्चा आज करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि में राहु सातवें में आएंगे परिवर्तन पाकर, और सातवें का राहु बैठ करके सातवें में क्या फल देगा? पंचम दृष्टि से एकादश भाव को, सप्तम दृष्टि से आपके लग्न राशि भाव को, नवम दृष्टि से आपके तृतीय भाव को देखेगा वृश्चिक राशि को। राहु की तीन दृष्टियां होती हैं, और मुझे नहीं पता था कि हमारे बहुत सारे दर्शकों को सच सुनने पर मिर्ची लग जाती है। इधर मैं कमेंट्स पढ़ रहा था तो सबको मिर्ची लग रही है राहु के परिवर्तन की सत्यता को जानकर। अरे हम तो लॉजिक दे रहे हैं भैया, मिर्ची क्यों लग रही है? लॉजिक सुनो ना सब। आप प्रॉब्लम क्या है आपकी? हम तो कारकत्व से उठाते हैं। आप मिर्ची खाएं और उम्मीद करें कि यह मीठी लगेगी, तो भैया जो मिर्ची को मीठा कहे उसको जाएं आप उसके चैनल पर, उसको प्रणाम करें, उसका पैर धो के पिएं और इंतजार करें मिर्ची खाते हुए कि अभी मीठी लगने वाले, अभी मीठी लगने वाले, अभी। अरे मालिक, कटु सत्य बोलता हूं मैं, उससे मुझे कुछ मिलता नहीं है। कुछ लोग कह रहे थे कि ये डरा करके कमा रहे हैं। अरे हमको पता है हमारे मुकद्दर का पैसा, हम डरा करके क्या कमा लेंगे? डरा के कितने दिन कमा सकता है कोई? तो 26 साल से हम ज्योतिष के क्षेत्र में हैं, हमें जज मत करिए, प्रतीक्षा करिए। 18 महीने 18 दिन राहु क्या असर दिखाएगा। आइए कन्या राशि की चर्चा करते हैं। आपके सप्तम भाव में राहु 30 अक्टूबर 2023 से 18 मई 2025 तक विराजमान रहेंगे।
तो सातवें में अगर राहु आ गए तो सबसे पहले ये घर सप्तम भाव पति पत्नी का होता है, पार्टनरशिप वाले बिजनेस का होता है, हमारे दादा पैतृक संपत्ति आदि का होता है। चतुर्थ से चतुर्थ पड़ने के कारण काफी मैटर्स में सुख का भी होता है, सुख का भी होता है। सबसे बड़ी चीज है चतुर्थ से चतुर्थ। अब यहां पर राहु बैठ गए, कब? 30 अक्टूबर को। किसके बारे में बात कर रहे हैं? कन्या राशि। तो इनका काम है पृथकता पैदा करना है। पति पत्नी के बीच अगर पहले से कुछ मैटर था तो खतरा बढ़ जाएगा, नहीं था तो थोड़ा सा खतरा शुरू होगा। 18 महीने में आप अपने गोचर के आधार पर और लग्न कुंडली की दशा के आधार पर संतुलन में अपने देख लेंगे, वो आपको आगाज पता चल जाएगा 10-15 दिन में ही। आपको आगाज पता चल जाएगा शुरुआत समय में ही। समझदारी से काम करना होगा, क्योंकि राहु आपकी बुद्धि को भ्रमित करेगा। आपके लग्न में केतु आ गया, आपकी कन्या राशि में केतु आ गया, क्योंकि सातवें में राहु है, तो केतु कंफ्यूजन का कारक होता, तो हो सकता कि तमाम ऐसे निर्णय अचानक से आपसे गलत हो जाएं जो आपने कभी सोचा नहीं होगा। तमाम ऐसे निर्णय आपको समझदारी का काम, समझदारी का सामना तो करना ही पड़ेगा। बिल्कुल समझदारी से काम करिए। इस प्रकार की स्थिति आ सकती है। सातवें का राहु है। अब यहां से इनकी दृष्टि आपकी लग्न को हो रही सातवीं, पहले पांचवी दृष्टि देखिए लाभ स्थान पर। अचानक से आपके दिमाग में जैसे कोई भरेगा कि आप शेयर सट्टा में पैसा लगाने के लिए विचार करेंगे।
सातवें में बैठकर राहु पंचम दृष्टि से आपके एकादश भाव को, लाभ भाव को देख रहा है। हो सकता है कि ससुराल के पक्ष से कोई आपको प्रेरित करे, आपका साला, आपका साढ़ू, आपके ससुर आदि आदि, ससुराल वाला आपको प्रेरित कर दे, क्योंकि सप्तम में राहु बैठा है और आप अकस्मात धन प्राप्ति के लिए सोचने लग जाएं, शेयर बाजार आदि में निवेश कर दें और आपको घाटा हो जाए, ये स्थिति आ सकती है। गलत मार्ग से धन कमाने के लिए आप विचार करेंगे, शॉर्टकट अपनाने लग जाएंगे। आपके मन में किसी के पैसे को हड़पने का विचार आ सकता है। आप मेडिकल क्षेत्र से हैं, आप दो नंबर का काम करने लगेंगे। एकादश पे राहु की दृष्टि है, ध्यान दीजिएगा। ये स्थिति बनती है। सप्तम दृष्टि से आपकी राशि को देखेंगे, आपके अपने घर को देखेंगे जहां पर केतु बैठे हैं। तो जैसा हमने बताया था कि केतु पहले से ही कुछ भ्रमित करता है, राहु उस भ्रम को प्रमाणित कर देता है कि हाँ हाँ, जो तुम, तुम्हारा जो वहम है वो वहम नहीं, वो सच्चाई है। तो आपके अंदर शक करने की आदत बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से आपके दाम्पत्य जीवन पर जबरदस्त असर पड़ेगा। अगर आप कन्या राशि की महिला हैं या आप कन्या राशि के पुरुष हैं तो इस प्रकार की स्थिति, ये वहम, भ्रम, इस प्रकार से सब कुछ मन में, दिमाग में डाल देते हैं। अब डाल दिया तो डाल दिया, क्या कर सकते हैं, चलिए झेलिए अब आप। तो इस ऐसे सिचुएशन क्रिएट होते हैं, आपको शक का मौका मिलता है। बिस्तर पर कुत्ते ने टहल करके सिलवट डाल दिया, आपको लगा कोई सो के गया है, आइए हो गया कांड। था कुत्ता, लगा कुछ, आपने उसको सच माना, राहु उसको देख रहा है और खेल हो गया। आप पत्नी को गए नैहर पहुंचा आए उसके। इस प्रकार से सिचुएशन, मैं, मैं वो पूरा आपको स्टोरी क्रिएट करके बता रहा हूं कि ऐसा होता है, ऐसे हो जाता है, दिमाग में आ जाता है। तो ये जो सोच हमारी विकसित होने लग जाती है, किया होगा उसने, किया होगा उसने, कहा होगा उसने, ऐसा हुआ होगा, ये जो सोच है ये बहुत परेशान करता है।
तो आपकी राशि को राहु देख रहे हैं, आपकी राशि में कन्या को देखते हैं राहु सतवीं दृष्टि से। नवम दृष्टि से राहु की दृष्टि तृतीय भाव पर पड़ रही है सातवें से बैठ करके। भाई बहनों के बीच किसी मैटर पर विवाद अचानक से शुरू हो जाएगा। विवाद अचानक से शुरू हो गया, क्या कर सकते हैं आप? विवाद आ गया, उसे कोई भर देगा, उसे कोई चढ़ा देगा, भाई को कोई चढ़ा दिया, बहन को किसी ने कुछ चढ़ा दिया, कहा कि अरे फलाने ने तो ऐसे ही किया था। तो इस प्रकार से आपके भाई बहनों के बीच में मित्रों के साथ भी मनमुटाव की स्थिति अकस्मात पैदा करेंगे ये 30 अक्टूबर से लेकर के 18 मई 25 तक, 2025 तक, 18 महीने 18 दिन। बहुत सारी चीज़ों पर आलस्य आएगा, काम में मन नहीं लगेगा, उलझन पैदा होगी। क्षणे रुष्टवा क्षणे तुष्टवा, ग्राफ ऐसे ऐसे चलेगा। अचानक से मन में कोई बात आया और एकदम से आप उत्साहित होकर कर बैठे, पता चला कि अरे तो आपने गलत कर दिया, ऐसा तो करना ही नहीं था। ये राहु प्रेरित करता है, वो बिल्कुल उकसाता है, पंप करता है, राहु पंप करता है। अब हम पहले ही आगाह कर दिए, वीडियो को सेव कर लीजिएगा। और सच बताता हूँ, आप ऐसे लोग जो हमें अभी रिसेंट फॉलो कर रहे होंगे या अचानक यही वाला वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो आप हमें प्लीज़ जज ना करिएगा। पहले आप हमें और फॉलो, मतलब और वीडियोस हमारे देख लीजिए, 100-200 देख लीजिए, फिर आपको पता चलेगा कि santosh santoshi क्या है। तो हमें जज ना करें, हमारे बस, बस ये समझिए कि माँ सरस्वती ने हमें सच बोलने के लिए प्रेरित किया तो हम सच बोलते हैं, लॉजिक दे रहे हैं, समझ में आए तो ठीक, नहीं आए तो राम राम। तो ऐसे लोग जो ज्योतिष सीखना चाहते हैं हमसे, ऐसे लोग हमारा फेसबुक पेज है एस्ट्रोलक्ष्मी, व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, नंबर आपके सामने है। एस्ट्रोलक्ष्मी इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पर फॉलो करें और आशीर्वाद देते रहें। इसी जगह पर एस्ट्रोलक्ष्मी पर ही आपको पूरी जानकारी मिलेगी, क्लासेस के बारे में, एग्ज़ाम के बारे में, सर्टिफिकेट के बारे में और भी बहुत कुछ। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे। और हाँ, गाय की सेवा करने से राहु प्रसन्न होता है। शुक्रिया, नमस्कार।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।